मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं आपके सामने खड़ा हूं यह बताने के लिए कि आप Hindi को किस तरह से आसान तरीके से सीख सकते हैं। Hindi बोल लेना ही Hindi सीखना साबित नहीं करता है। Hindi बोलना, लिखना, पढ़ना, ये तीनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। मानिए कि अगर कोई व्यक्ति Hindi बोलता है लेकिन लिख नहीं पाता है, समझ नहीं पाता है, इस प्रकार की समस्याएं उसके सामने आती हैं, तो हम उस तरीके को एक एक करके आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसमें पारंगत हो सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं और अच्छी तरह से Hindi बोल सकते हैं। तो सबसे पहला Hindi को सीखने का तरीका है कि आपको अक्षर का ज्ञान बहुत अच्छी तरह से होना चाहिए। अक्षर ज्ञान जिसको कहते हैं। जब तक आप अक्षर की पहचान नहीं कर पाएंगे, जब तक आप अक्षर को पढ़ने का ढंग नहीं सीख लेंगे, उच्चारण करने के उच्चारण नहीं कर पाएंगे, तब तक तब तक आप अक्षर भी नहीं सीख सकते हैं। तो Hindi में दो तरह की अक्षरें होती हैं। पहले को हम कहते हैं स्वर और दूसरे को कहते हैं व्यंजन। स्वर वह अक्षर होती हैं जिनकी पहचान करना बहुत जरूरी है। स्वर हमारे ग्यारह प्रकार के होते हैं, लेकिन उनके साथ दो और अक्षरें लिखी जाती हैं, उसको लेकर के दो अक्षरों को जोड़ने से तेरह स्वर कहते हैं। कुल स्वर तेरह होते हैं, लेकिन मूल रूप से स्वर की संख्या ग्यारह होती है। अब स्वर की अक्षरें कौन हैं? स्वर की अक्षरों का नाम है अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, जो दो और अक्षरों का नाम मैंने आपको बताया, उनमें से एक है अंग और दूसरा है अह। तो अ से लेकर अ तक की जितनी अक्षरें हैं, इनको हम मूल स्वर कहते हैं। अब स्वर किसे कहते हैं, यह जानकारी लेने के लिए आपको मैं बता रहा हूं कि वे अक्षरें जिनको बोलने में किसी दूसरी अक्षर की सहायता नहीं ली जाती, वे अक्षरें स्वर कहलाती हैं। तो अ से लेकर अ तक की जितनी अक्षरें हैं, इन्हें हम स्वर कहते हैं। इन अक्षरों का उच्चारण करने में किसी भी दूसरे अक्षर की सहायता नहीं ली जाती है। जैसे अ, अगर हम अ कहते हैं तो अ ही आता है, आ कहते हैं तो आ ही आता है। इस तरह से हमारे जो मूल स्वर हैं अ तक के, इनके साथ किसी भी दूसरी अक्षर की सहायता लेने की जरूरत नहीं पड़ती है, इसलिए इन अक्षरों को हम स्वर का स्वर कहते हैं। दूसरा, दूसरी अक्षर है जिसको हम कहते हैं व्यंजन। व्यंजन के बिना हम स्वर का प्रयोग करते हुए भी शब्द का निर्माण नहीं कर सकते, बोल नहीं सकते। तो व्यंजन की अक्षरें हमारी टोटल कुल अक्षरें 36 होती हैं, लेकिन उनमें तीन अक्षर ऐसी होती हैं जिनको हम संयुक्त अक्षर कहते हैं, संयुक्ताक्षर कह के पुकारते हैं। ये अक्षरें जिनको हम व्यंजन कहते हैं, एक एक अक्षर को पुकारने के लिए, बोलने के लिए हमें एक दूसरे अक्षर की सहायता लेनी पड़ती है। वह अक्षर है स्वर। स्वर के सहायता के बिना हम व्यंजन का उच्चारण नहीं कर सकते। जैसे व्यंजन की पहली अक्षर है क। क, क के साथ आपको अ का उच्चारण सुनाई देता है। तो क का उच्चारण तब तक नहीं हो सकता है जब तक अ उसके साथ जुड़ नहीं जाता है। इसी तरह से ये अक्षरें क, ख, ग, घ, अंग, इन सब में स्वर का पुट दिया गया है। स्वर के बिना ये बोली नहीं जा सकती। इस वर्ग को हम क वर्ग कहकर पुकारते हैं, जो क से प्रारंभ होकर के पांच, पांचवीं अक्षर अंग पर खत्म होता है। दूसरी अक्षर है च, छ, ज, झ, य।